आज हम शेयर करने वाले हैं चिकन मलाई की रेसिपी। इसे बनाने में बहुत कम मसाले का इस्तेमाल होता है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये काफ़ी कम टाइम में बनकर तैयार हो जाता है, तो इसे आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा, आप सभी का welcome है cooking with ApS में। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो like, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये चिकन मलाई कैसे बनता है तो चलिए देख लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक किलो चिकन लिया है और चिकन को सबसे पहले धुल कर और इसे छन्नी में रख देना है ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। तो लेग पीस में हमने कट लगा दिया है। लेग पीस थोड़ा बड़ा होता है तो गलने में काफ़ी टाइम लग जाता है, इस वजह से हमने इस तरीके से कट लगा दिया है। अगर लेग पीस छोटा होता है तो कट लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो चलिए इसमें हम यहाँ पर दो बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है, एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच सफ़ेद मिर्च पाउडर यानी वाइट पेपर, नमक पसंद के मुताबिक। और हमने जो दही का इस्तेमाल करना है वो डेढ़ कप है। एक किलो चिकन हमने लिया है, एक किलो के हिसाब से डेढ़ कप दही लिया है। अब हमने सारी चीज़ें डाल दी है तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ना, तो जो भी मसाले हैं और उसका फ्लेवर है वो अंदर तक चला जाता है और इससे चिकन काफ़ी जूसी भी लगता है खाने में और टेस्टी भी लगता है। तो ये हो गया है, तो आधे घंटे के लिए हम इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। अब इसके लिए एक और मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर तीन बड़ा चम्मच हमने तेल ऐड किया है और ये चार मीडियम साइज़ का प्याज है। इसे बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटना है। इसे डालने के बाद इसे फ्राई कर लेंगे। Chicken Malai Handi के लिए जो प्याज फ्राई हम करते हैं उसके ऊपर कलर नहीं आना चाहिए, नहीं तो कलर चेंज हो जाता है। तो ये देखिए टेक्सचर इसका चेंज हो गया है, प्याज का काफ़ी सॉफ्ट लग रहा है, नरम हो गया है। तो अब हम इसमें बाकी चीज़ें ऐड कर लेंगे। अब इसमें काजू ऐड करेंगे। तो ये 20 से 25 काजू है और ये टूटे हुए काजू हैं। खसखस हमने यहाँ पर डेढ़ बड़ा चम्मच लिया है और ये हरी मिर्च है जो हमने 10 से 12 लिया है। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो आप थोड़ा कम कर दीजिए। हमें इसे स्पाइसी थोड़ा बनाना है इसलिए हमने थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल किया है। अब डालने के बाद लो फ्लेम पर इसे भी फ्राई कर लेंगे। काजू, हरी मिर्च और खसखस को बाद में ही ऐड करना है। पहले अगर हम ऐड कर देंगे तो काजू के ऊपर जल्दी से कलर आ जाता है और हरी मिर्च बहुत ज़्यादा पक जाता है, इस वजह से हरी मिर्च का कलर चेंज हो जाता है। इसे हमने ठंडा कर लिया था। ठंडा करने के बाद इसका फाइन पेस्ट बनाना है। तो इसमें ज़रूरत के मुताबिक आपको पानी ऐड करना है। जितना आपको पानी लगे उतना डालकर आप इसका फाइन पेस्ट बना लीजिए। तो देखिए ये तैयार हो गया है। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। अब यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ले ली है। इसमें सबसे पहले दो बड़ा चम्मच बटर ऐड करेंगे। बटर डालने के बाद फ़ौरन आप इसमें तीन बड़ा चम्मच तेल ऐड कर देना है, क्योंकि बटर बहुत जल्दी जलने लगता है, तो इस वजह से आपको तेल फ़ौरन डालना है। अब इसमें कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे, जैसे तीन से चार हरी इलायची, एक दालचीनी और तीन लौंग। जो दालचीनी हमने लिया है वो डेढ़ इंच का है। अब इसमें ऐड कर देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। चिकन रखे हुए आधा घंटा हो चुका था। अब इसमें डालने के बाद इसे हम चलाते हुए पका लेंगे। तो इसके अंदर काफ़ी पानी छूटता है, तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे पानी छोड़ दिया है।
इसी तरह से चलाते हुए आपको पानी सूखने तक पका लेना है। ये देखिए पानी सूख चुका है और तेल भी आपको दिखने लगा है। इसी तरह से आपको भी इसे भून लेना है। लेकिन हाँ, अगर आप चिकन आप डाल रहे हो तो फ्लेम को लो कर देना है, क्योंकि इसमें दही मिक्स होता है ना, तो दही फट जाएगा। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे पेस्ट, जो हमने प्याज और काजू हरी मिर्च का पेस्ट तैयार किया था। जार में काफ़ी मसाला लगा हुआ है तो इसमें पानी डालकर हमने इसमें डाल दिया है। अब इसे भी चलाते हुए हम पका लेंगे। और हाँ, अगर आप इस चिकन को बना रहे हैं तो बड़े से बर्तन में आपको बनाना है, क्योंकि इसमें छींटे बहुत ज़्यादा उड़ते हैं। अगर बर्तन बड़ा होगा तो छींटे कम लगेंगे। इसे थोड़ी देर पकाने के बाद इसमें कुछ मसाले और ऐड करेंगे, जैसे आधी छोटी चम्मच वाइट पेपर यानी सफ़ेद मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर। इसमें यही मसाले जाते हैं, बाकी कोई मसाले नहीं जाते हैं। और हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया है क्योंकि हमें यहाँ पर नमक थोड़ा सा कम लग रहा था इसलिए। अब डालने के बाद इसे भी चलाते हुए पका लेंगे। ये देखिए इसकी अच्छे से भुनाई हो गई है और तेल भी अच्छे से दिखने लगा है और मसाले को आप देख सकते हैं। अब इसमें हम पानी ऐड कर लेंगे। तो पानी अपने पसंद के मुताबिक डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इसे लिक्विड नहीं बनाना है। बहुत ज़्यादा ग्रेवी अगर पतली होती है तो ये खाने में उतना ज़्यादा टेस्टी नहीं होता है। तो हमने यहाँ पर सिर्फ एक कप पानी ऐड किया है। मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे आधा कप दूध की मलाई। आप इस पॉइंट पर फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इस पॉइंट पर कसूरी मेथी ऐड करेंगे। तो इसे हमने रोस्ट कर लिया है और इसे क्रश करके डालना है। ये एक बड़ा चम्मच है और यहाँ पर हरी इलायची का पाउडर हमने ऐड किया है जो आधी छोटी चम्मच है। इसी के साथ साथ एक चौथाई छोटी चम्मच हमने यहाँ पर जायफल जावित्री का पाउडर ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये तैयार हो गया है तकरीबन। अब इसे मिक्स करने के बाद हम ढक देंगे। ढक कर सिर्फ दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। ये देखिए हमने इसे पका लिया है और ये Chicken Malai Handi तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है। तो चलिए अब इसे डिश आउट कर लेते हैं। ये Chicken Malai Handi रेस्टोरेंट में काफ़ी महंगा मिलता है, तो इस तरीके से आप लोग घर पर बनाकर और फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। इसे खाने के बाद वाकई में आप भूल जाएंगे कि हमें कहीं जाकर खाना है, ये इतना ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो इसे निकालने के बाद इसके ऊपर हमने थोड़ा सा हरी मिर्च और धनिया ऐड कर दिया है। आप देख सकते हैं ग्रेवी का टेक्सचर कितना ज़्यादा ज़बरदस्त तैयार हुआ है। इस Chicken Malai Handi को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिए। Chicken Malai Handi बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।